अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शबीना, खुश आमदीद आपको मेरे channel easy recipe by Shabina पे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए हैदराबादी चिकन दम की बिरयानी की रेसिपी लेके हाजिर हैं, जिसको हमने बहुत ही आसानी से आपको बताया है, लेकिन टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया है। आइए देख लेते हैं उसके लिए सामान हमने क्या लिया है। सात सौ ग्राम हमने यहाँ पे चिकन लिया है। चिकन को अच्छे तरीके से धो के हमने साफ़ कर लिया है। इसमें हमने आधे नींबू का रस शामिल कर दिया है। अदरक लहसुन के साथ हमने तीन सब्ज़ मिर्चों को डाल के पेस्ट बना लिया था, इसको हम शामिल कर रहे हैं। और अब हम इसमें आधी प्याली गाढ़ी वाली दही शामिल कर रहे हैं। पुदीने के पत्तों को काट के हमने इसमें शामिल कर लिया है। आप चाहें तो इसमें सब्ज़ धनिया भी शामिल कर सकते हैं। इस तरीके से हमने एक प्याज को काट के देखिए, इस तरीके से उसको खोल के इसमें शामिल कर लिया है। और प्याज का बिरिस्ता हम इसमें शामिल कर रहे हैं। परफेक्ट तली हुई प्याज की रेसिपी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। आई बटन में आप क्लिक कर सकते हैं। और मसालों में हमने जो लिया है, काली मिर्च पाउडर है, हल्दी पाउडर है एक एक चुटकी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल और आधा चम्मच तीखा लाल। एक चम्मच हमने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है, दो चम्मच भर के हमने यहाँ पे गरम मसाला किचन किंग होममेड पाउडर लिया है। इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। और नमक हमने लिया है हस्ब ज़रूरत। सभी चीज़ों को हम अपने चिकन में शामिल कर रहे हैं और अच्छे तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे। खूब अच्छे से हम इसको सभी अपनी बोटियों पे मसाले लग जाएं, इस तरीके से हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद हम एक कोयले को जलने के लिए रख देंगे और बीच में इस तरीके से हम जगह बना के अल्मोनियम फॉयल हमने रखी है, आप प्याली या कुछ भी रख सकते हैं। और जलते हुए कोयले के टुकड़ों को इस पर रखें और एक चम्मच भर के हम यहाँ पे देसी घी डाल रहे हैं और ढक्कन लगा के हम इसके धुएँ का फ्लेवर आने देंगे। हमारे घर में तो काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है, इसलिए हम काफ़ी देर तक रख रहे हैं। अगर आपके घर में कम पसंद किया जाता हो तो आप अपने हिसाब से कुछ सेकंड के लिए रख लें। तो चलिए देखते हैं, धुआं लग गया, इसे साइड पर रख देते हैं। एक घंटे के लिए हम इसे रेस्ट देते हैं, फ्रिज में रख देते हैं ढक्कन लगा के। और इतनी देर में हम अपनी बाकी तैयारियों को कर लेते हैं। चावल के लिए कुछ मसाले सेट करके रख लेते हैं। मिर्चों को इस तरीके से बीच से कट करके हम रख लेंगे। और हम एक झोल बना लेते हैं, झोल कह लें घोल कह लें जो भी। आधा कप हमने दूध लिया है, एक पिंच हम उसमें ज़ाफ़रान ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा हम इसमें केवड़ा वाटर ऐड कर रहे हैं, दो चम्मच। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करके हम इसको ढक्कन लगा के साइड पे रख देंगे। ये हमको दो जगह काम आएगा, हमको चिकन में भी इसे थोड़ा साइड करना है और हमको आखिर में चावल पे दम के लिए इस्तेमाल करना है। इस तरीके से अच्छे से मिक्स करके हम रख देंगे। इतनी देर में ज़ाफ़रान अपना कलर छोड़ देगा। देखिए एक घंटा हो चुका है। आइए हम अपने गोश्त को बना लेते हैं। भगोना गर्म हो चुका है, हम इसमें तेल ऐड करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेल को हल्का सा गर्म होने देंगे। तेल हल्का गर्म हो जाएगा, इसमें हम थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड कर रहे हैं। आपको पसंद हो तो ऐड करें, ना पसंद हो तो ना करें। बस कड़ी पत्ता ऐड करके हम अपना मैरिनेटेड चिकन इसमें ऐड कर देंगे। चिकन हमारा एक घंटे से ज़्यादा मैरिनेट हुआ है तो बहुत अच्छे से जल्दी से पक जाएगा। इसको हम ऐड करके थोड़ी देर तक चला के भूनेंगे।
थोड़ा सा पकने लगे और अंदर से पानी भी रिलीज़ कर दे। देखिए इस तरीके से हमने भुना है दो से तीन मिनट तक। तो चिकन अपना पानी छोड़ने लगा है। हम अभी और थोड़ी देर तक भून लेते हैं। इसमें हम जो अपना झोल बना के रखे हैं, चार पाँच चम्मच इसमें हम ऐड कर देते हैं। इसका बड़ा अच्छा सा फ्लेवर और खुशबू दोनों ऐड हो जाएगा। अभी हम थोड़ी देर तक और भूनेंगे, थोड़ा सा पानी कम हो जाए। देखिए इस तरीके से चला चला के हम थोड़ी देर भून लेंगे। और पानी अब अच्छा खासा सब चिकन का छोड़ चुका है। तो यहाँ पे आके हम पंद्रह मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे। आँच को थोड़ा लो कर देंगे। पंद्रह मिनट के बाद हम चेक करते हैं। देखिए माशाल्लाह से हमारा चिकन तैयार हो चुका है, क्योंकि हमने चिकन को मैरिनेट करके रखा था, इसलिए चिकन हमारा देखिए बहुत अच्छे से गल चुका है। अस्सी परसेंट तक चिकन गल चुका है, बीस परसेंट हमारा चिकन राइस के साथ पकेगा। यहाँ पे आके नमक चेक कर लीजिए, थोड़ा सा नमक और मिर्चा दोनों ही तेज़ होना चाहिए। पानी हमने रख दिया है उबलने के लिए, चावल के लिए। और इसमें हम अपने सभी मसाले जो हमने रखे थे वो ऐड कर रहे हैं। तेज़पत्ता, दालचीनी, मोटी वाली इलायची और यहाँ पे देखिए लौंग है, थोड़ी सी कबाब चीनी है, एक फूल हमने यहाँ पे बादियान का लिया है, थोड़े से कड़ी पत्ते लिए हैं, स्याह ज़ीरा है और यहाँ पे छः सात सब्ज़ वाली इलायची को हमने इस्तेमाल किया है। आधे नींबू के रस को हम इस तरीके से निचोड़ के नींबू का छिलका भी इसमें ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि चावल हमारे काफ़ी खिले खिले बनेंगे और काफ़ी अच्छी सी खुशबू भी आएगी। और यहाँ पे हम नमक बहुत अच्छे से ऐड करेंगे क्योंकि हमको पानी को निकालना होता है तो नमक थोड़ा ज़्यादा ही रहेगा। पानी उबाल आ गया है तो यहाँ पे हम अपनी कट की हुई मिर्चों को शामिल कर रहे हैं और चावल जिसको कि हमने धुल के भिगो के रख दिया था, हमारा चावल यहाँ पे सात सौ ग्राम चिकन था, लेकिन चावल हमने साढ़े सात सौ ग्राम लिया है। आप चाहें तो सात ही सौ ग्राम ले लें या चाहे तो थोड़ा सा घटा बढ़ा भी सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं होती। यहाँ पे हम ढक्कन लगा के इसको उबाल आने देंगे। पाँच मिनट तक उबाल आने के बाद देखिए कुछ इस तरीके का तैयार हुआ है, लगभग तैयार ही हो गया है हमारा चावल, अस्सी परसेंट तक कुक हो चुका है। तो यहाँ पे आके हम गैस को बंद कर देते हैं और अपने चावल का पानी जो एक्स्ट्रा है उसे निकाल लेते हैं इस तरीके से। चावल का पानी निकालने के बाद हम क्या करेंगे, जो बड़े-बड़े से मसाले दिख रहे हैं वो हम सब निकाल लेंगे, मिर्ची को छोड़ के। बाकी मोटे-मोटे मसाले, तेज़पत्ता, दालचीनी वगैरह सब हम निकाल लेंगे। अगर आपको मसाला बिल्कुल पसंद ना हो तो एक पोटली बना के डाल दिया करें, तो पोटली निकाल लेंगे तो आसानी से सारे मसाले निकल जाएंगे। और उसी भगोने में जिसमें हमने चावल को उबाला था, थोड़ा सा आधा चावल हम अपने नीचे लेयर बना रहे हैं। एक लेयर हम चावल की लगाएंगे और उसके ऊपर हम अपने गोश्त की लेयर लगा देंगे। सभी गोश्त को हम चावल के ऊपर अच्छे तरीके से फैला लेंगे। देखिए इस तरीके से फैला लें। सभी गोश्त को अच्छे से फैलाने के बाद हम इसमें अपने बचे हुए मसाले भी ऐड कर देंगे और जो हमारा इसमें एक्स्ट्रा तेल वगैरह सब बचा है हम इसमें शामिल कर देंगे। अच्छे से शामिल करके हम फैला के जो बचा हुआ चावल है हम उसकी एक लेयर ऊपर लगाएंगे। ऊपर हम अच्छे से चावल को देखिए हमने साफ़ करके एक एक दाना ले लिया है।
इस तरीके से आप फैला के लेयर बना दें। और उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा कलर ऐड कर रहे हैं। कलर ऐड करना कोई ज़रूरी नहीं होता। हमारे बेटे ने कहा कि हमें कलर ऐड कर दीजिए, तो इसलिए हम कर रहे हैं। अब इसके ऊपर से जो हमने झोल बना के रखा था केसर दूध का, उसको हम ऐड कर रहे हैं। अच्छे से पूरे चावल पे हम फैला देंगे। फैला के इसके ऊपर हम प्याज का बिरिस्ता जो बना के रखे थे उसकी एक लेयर लगा देंगे अच्छे से। और उसके बाद हम क्या करेंगे कि एक मलमल का कपड़ा लेंगे, उसको हम गोल सा लपेट लेंगे हर तरफ से और इस तरीके से देखिए किनारों पे रखते हुए हम उसको अपने भगोने को हर तरफ से सील कर देंगे। अगर आप चाहें तो आप आटे को भी गूँद के उससे भी सील कर सकते हैं, लेकिन कपड़ा रख देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर रहता है। और इसके ऊपर हम कोई वज़न चीज़ रख देंगे। हम तो यहाँ पे रोटी बनाने वाला चकला रख रहे हैं, आप चाहें तो पानी से भरा हुआ बर्तन भी रख सकते हैं। पंद्रह मिनट तक हमने इसे दम दिया है धीरे आंच पे। देखिए माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र उस खुदा का जिसने हमारे हाथों में जायका दिया और हमें इतनी अच्छी अच्छी नेमतें दी हैं। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। बस अफसोस तो यह कि मैं आपको खुशबू सुंघा नहीं सकती। आप बनाएंगे तो आपको खुद ही अंदाज़ा होगा कितनी टेस्टी बनती है। एक एक दाना देखिए खिला हुआ है माशाल्लाह, चेक करें, देखिए कितनी अच्छी बनी है। बिल्कुल अच्छे से एक एक दाना खिल गया है, एक एक दाना पक गया है और बिल्कुल भी एक दूसरे के साथ नहीं चिपका है। अंदर भी चेक करें, बिल्कुल भी तले में नहीं लगा है, एकदम अच्छे से तैयार हो चुकी है हमारी परफेक्ट dumbiryani. आपने इस तरीके से मेरे होममेड किचन किंग गरम मसाले से अगर बनाया तो आप तो इसके दीवाने हो जाएंगे, इंशाल्लाह इसे बार बार बनाना चाहेंगे। अगर आपको अभी सर्व करना हो तो आप सर्व करें, वरना इस तरीके से हल्के हल्के हाथों से इसे खोल दें ताकि इसकी भाप निकल जाए तो बाद में एक दूसरे से चिपके नहीं। आइए देखते हैं, देखिए माशाल्लाह, चेक करें, इसकी खूबसूरती चेक करें। बस खुशबू तो बस अफसोस है मैं आपको सुंघा नहीं सकती। तो बन के तैयार हो चुकी है हमारी chicken Dum biryani. वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी दबा दें। आइए हम आपके लिए फटाफट से एक इंस्टेंट वाला हम रायता बना लेते हैं। दही को हमने फेंट के ले लिया है, उसमें हमने थोड़ी सी कटी हुई प्याज डाली है, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर डाला है, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर डाला है और थोड़ा सा हमने पुदीने के पत्ते के क्रश करके डाल दिया है सूखे वाले, एक पुदीने से गार्निश कर दिया है। तो इस तरीके से हमारा इंस्टेंट तैयार हो गया है रायता। और किसी भी चीज़ की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हम आपकी सभी फरमाइशों को पूरा करने की पूरी कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला आप सभी का हामी और नासिर हो, आप सभी की ज़िंदगियों में बरकत दे, आप सभी के घरों में सुकून दे, आप सभी में आपस में इत्तेफाक और मोहब्बत पैदा करें। हमें भी दुआओं में याद रखें। चलिए मिलते हैं ऐसी मज़े मज़े की रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।